हेलो एवरीवन, तो आप सभी के लिए एक अनाउंसमेंट है, आपने थंबनेल पर देख भी लिया होगा। तो मैं आप लोगों के लिए स्टार्ट कर रहा हूँ Class 10th maths NCERT और Class 12 maths NCERT, ठीक है। मतलब इसमें मैं कराऊंगा क्या, इसमें मैं आपको पूरी क्लास की जो NCERT है टेंथ की, जो कि अपडेटेड सिलेबस के साथ आई है। आपको बहुत सारी वीडियोज़ मिलेंगी यूट्यूब पर, बट वो अपडेटेड सिलेबस के साथ नहीं है। तो मैं आपको अब से जो कराऊंगा, पर डे एक वीडियो आपको मिलेगी Class 10th की और क्लास ट्वेल्थ की, जिसमें मैं सीक्वेंस वाइज सारी चीज़ों को पढ़ाऊंगा। जैसे चैप्टर वन स्टार्ट किया, उसमें एक्सरसाइज वन पॉइंट वन और वन पॉइंट वन में जितने भी क्वेश्चन हैं आपके वन टू लेकर जितने भी पढ़ देंगे क्वेश्चन, सब एक सीक्वेंस में आपको कराया जाएगा। पार्ट वाइज वीडियो आएगी, क्लास वन क्लास टू ऐसे आपको पर डे मिलता रहेगा वीडियो, ठीक है। आपकी लगभग डेढ़ दो महीने के आसपास स्कूल की छुट्टियाँ भी होंगी, तो मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को देखकर अपना पूरा सिलेबस डेढ़ दो महीने में ख़त्म कर लीजिए। मैं भी थोड़ा सा मतलब कोशिश करूंगा कि डेढ़ दो महीने में ही सिलेबस ख़त्म हो जाए। अगर नहीं भी होता है तो आपके मैं अच्छे खासे चैप्टर कवर कर दूंगा। जैसे मैं बात करूं Class 10th में, तो केवल एक बुक होती है, पता है आपको, और फोर्टीन चैप्टर है, ठीक है। तो फोर्टीन चैप्टर आपको अच्छे से मैं कराऊंगा, सीक्वेंस वाइज एकदम कराऊंगा, कहीं एकदम क्लास वाली आपको फीलिंग आने वाली है, ठीक है। एक वीडियो मान के चलिए लगभग एक घंटे के अप्रॉक्स रहेगी, उसमें जितने क्वेश्चन बन पाएंगे उतना हम लोग करेंगे, otherwise class two class three ऐसे करके मैं पूरा सीक्वेंस में चैप्टर वाइज आपका प्लेलिस्ट बनाऊंगा। जिसे प्लेलिस्ट खोजने में दिक्कत हो वो मैसेज करेगा, मैं समझा दूंगा। तो चैप-, फोर्टीन चैप्टर हैं आपके टोटल। फोर्टीन चैप्टर में देखें तो टोटल जो एक्सरसाइज है थर्टी वन एक्सरसाइज है। कैसे हैं आप देख लीजिए, मैं पूरा सिलेबस भी आपके साथ डिस्कस करूंगा। और एक चीज़ और मैं बताऊंगा, हिंदी इंग्लिश का जो है वो लास्ट में अभी जाते जाते बता दूंगा। तो चले चलिए पहले देखते हैं, जैसे ये हाई स्कूल का हो गया और ये क्लास ट्वेल्थ का हो गया। ट्वेल्थ में और हाई स्कूल में बस एक छोटा सा ये देखिए, इसमें केवल एक बुक आती है और ट्वेल्थ में आपकी दो बुक्स आ जाती हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए ये अपडेटेड सिलेबस है आपका, इसके NCERT में इतना ही दिया है। अगर NCERT से पेपर बना तो आपका इतना ही पूछा जाएगा, इसके बाहर नहीं पूछा, और NCERT से ही बनेगा, इसमें कुछ कहने की बात है नहीं। सीबीएसई NCERT पे ही फॉलो करता है। और अगर हिंदी की बात करें तो यही चीज़ें आपको हिंदी में मिल जाएंगी, ठीक है। मैं पढ़ाऊंगा कैसे, तो मैं बाईलिंगुअल पढ़ाऊंगा, लिखूंगा चीज़ों को भले इंग्लिश में, बट बोलूँगा हिंदी में, क्योंकि आगे चल के आपको कहीं ना कहीं सारी चीज़ें हिंदी में नहीं मिलेगी, इंग्लिश में ही मिलेगी। तो मैं ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लूंगा और मैं चाहूंगा आपसे भी कि आप प-, मैथ ऐसा सब्जेक्ट है, इसमें हिंदी इंग्लिश जैसा कुछ नहीं होता है, इसमें आपको इंग्लिश में ही चीज़ों को करना है, समझाया तो वैसे भी हिंदी में ही जाता है, ठीक है। तो मैं चीज़ों को हिंदी इंग्लिश दोनों में बोलूँगा, लिखूंगा आपका इंग्लिश में, ठीक है। अच्छा, तो चलिए अपडेटेड सिलेबस क्या है। अ, तो आपका जैसे पहला स-, जो चैप्टर है वो रियल नंबर है, हिंदी में बोले तो वास्तविक संख्या है, दो एक्सरसाइज खाली आपके सिलेबस में है, ठीक है। अच्छा, पॉलिनोमियल बहुपद अगर बात करें तो दो एक्सरसाइज इसमें भी है। और यहाँ पर ऐसे आप टोटल देखते चले जाएं तो आपके मैंने एक्सरसाइज वाइज, अगर पुरानी भी बुक है तो वहाँ पर आप एक्सरसाइज वाइज अपने आप को करेक्ट कर सकते हैं, कौन सा सिलेबस में है कौन सा नहीं है। तो मैं चाहूँगा कि आप बुक ओपन करिए, अगर पुरानी है तो आप उसको टिक कर लीजिए कौन कौन सी, जैसे पॉलिनोमियल में मतलब बहुपद में आपकी दो एक्सरसाइज हो गई, और पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन में ये आपका कितनी हो जाएंगी, इसमें तीन एक्सरसाइज है, कौन कौन से, 3.1, 3.2, 3। अब मैं एकदम सीक्वेंस में आपको सारी की चीज़ें कराऊंगा। और क्वाड्रे, अभी मैं फिर उस पर आ रहा हूँ सेकेंड ईयर पर भी। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन में बात करें तो 4.1, 4.2, 4.3, तीन एक्सरसाइज है, ठीक है, मतलब द्विघात अगर बात करें, ठीक है, ये क्वाड्रेटिक को हिंदी इंग्लिश दोनों में बोलूंगा तो इंग्लिश वाले अपने आप को बहुत ज़्यादा अंग्रेज मत समझिएगा कि हिंदी से आपको परहेज होने लगे, सुनने में कोई बुराई नहीं होती है, क्योंकि आगे चल के आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करेंगे आपको कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत हिंदी भी आना चाहिए, ठीक है। तो दोनों सुनते रहो, लिखूंगा मैं पूरा इंग्लिश में ही। अर्थमेटिक समांतर श्रेणी की बात करें, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, तो ये आपके चार एक्सरसाइज, ये पूरा आपको हाई स्कूल का सिलेबस है, इसको आप एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये हाई स्कूल की पूरी बात हो गई। अब हम बात करें क्लास ट्वेल्थ की, तो क्लास ट्वेल्थ में आपकी बुक वन है, तो बुक वन में आपके टोटल जो चैप्टर्स हैं वो सिक्स चैप्टर्स हैं, और अगर आप एक्सरसाइज देखेंगे तो बुक वन में ज़्यादा कुछ कटा उटा नहीं है, खाली चैप्टर वन में जो है वो कटा हुआ है, तो ट्वेंटी थ्री एक्सरसाइज है। अभी मैं आपका टारगेट लेकर चलूँगा कितने, खाली बुक वन का टारगेट लेकर चलूंगा, क्योंकि बिना बुक वन के बुक टू आ ही नहीं सकता। अब बुक वन में जैसा आपका रिस्पांस रहेगा उसी के अकॉर्डिंग मैं क्या करूंगा, बुक टू को स्टार्ट करूंगा। अगर आप अच्छे से वीडियो को पढ़ते हैं, चीज़ों को अपने फ्रेंड्स में शेयर करते हैं और मुझे अच्छा रिस्पांस मिलता है, कमेंट्स वगैरह अच्छा अच्छा आप करते हैं कि चीज़ें समझ में आ, अरे मुझे भी तो पता चलना चाहिए ना कि आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं या नहीं, क्योंकि मैं एक झुंड में बस करता चला जा रहा हूँ, करता चला जा रहा हूँ और पता नहीं आपको आ रहा है नहीं, तो इस वजह से मैं बुक वन की गारंटी लेता हूँ। इसमें आपके छः चैप्टर हैं, जितना जल्दी हो सकेगा मैं ख़त्म करूंगा, ठीक है। ट्वेंटी थ्री एक्सरसाइज और सिलेबस में जो एक्सरसाइज है वो आपके सामने लिखा हुआ है। तो मैं एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, हाई स्कूल और इंटर दोनों ये वीडियो आप देख रहे हो तो आप प्लीज़ आपके जो हाई स्कूल वाले हैं वो इंटर को बता दें और जो इंटर वाले हैं वो हाई स्कूल को बता दें, ताकि ये वीडियो अच्छे से शेयर हो जाए। और फिर हम लोग आज नहीं, आज मतलब आज तो ये इंट्रोडक्शन हो गया, कल छोड़ के परसों से मतलब मंडे से, मंडे से आपकी प्रॉपर वीडियो 11 बजे लाइव कर दी जाएगी और लाइव करने के बाद आपका वो वीडियो अपलोड हो जाएगी। तो अगर आप चाहें तो इलेवन ए एम पे देखें, क्योंकि अगर आप कुछ दिन बाद वैसे भी स्कूल बंद ही हो जाना है तो आप इलेवन ए एम पे मैं चाहूँगा रोज़ कॉपी और पेन लेकर बैठ जाओ और मंडे से अपनी क्लास को एकदम रेगुलर कर दो, ठीक है। अभी आपके पास आज और कल का समय है कि आप प्लीज़ इस वीडियो को खूब सारा शेयर कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास ये पहुंच जाए और मुझे खूब अच्छा फीडबैक मिल जाए, ताकि मैं एकदम अच्छे से, हालांकि मैं तो करूंगा अपना काम, मैं पूरा सिलेबस हाई स्कूल का कराऊंगा तो कराऊंगा और इंटर की पहली बुक खत्म करूंगा, ठीक है। समय थोड़ा सा ज़्यादा लग सकता है, हो सकता है, लेकिन मैं कराऊंगा जरूर। क्यों? क्योंकि समय भाई मैं क्वेश्चन से समझौता नहीं करूंगा, मतलब मैं एक एक क्वेश्चन NCERT का कराऊंगा, एक भी नहीं छोड़ूंगा, सिमिलर हो चाहे अलग हो, सब कुछ। हिंदी इंग्लिश वाले प्लीज़ टेंशन मत लेना, क्योंकि मैं समझाता तो चीज़ें मैथ में भाई हिंदी इंग्लिश जैसा कुछ नहीं होता है, खाली बस आपको समझ की फेर है कि सर हिंदी में पढ़ाओ इंग्लिश में। अगर आप चाहोगे तो पहले मैं इंग्लिश का खत्म करके हिंदी में भी पढ़ाऊंगा, लेकिन मैं चाहूँगा प्लीज़ आप इंग्लिश में चीज़ों को समझते चलिए, बोलूँगा मैं हिंदी में भी, है ना। जैसे यहाँ पर मैंने आया ना कहा कि यहाँ पर जैसे आ गया अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, तो समांतर श्रेणी आप देखेंगे आपकी बुक में हिंदी वाले ब्रैकेट में समांतर श्रेणी अगर लिखा तो ब्रैकेट में आपके अर्थमेटिक प्रोग्रेशन भी लिखा हो, तो वो भी चाहता है हिंदी वाला भी आप इंग्लिश जानो, ठीक है। तो ये I think मेरी बात आप समझ पाए होंगे। यही सेम कंडीशन यहाँ भी रहेगी भाई, ट्वेल्थ वालों में भी मैं लिखूंगा सारी चीज़ें इंग्लिश में और समझाऊंगा हिंदी में। वर्ड्स का मतलब जो टफ है उनको मैं हिंदी इंग्लिश दोनों में बताऊंगा, ठीक है। तो I think मैं अपनी पूरी बात आपको समझा पाया हूं। तो आपको मंडे मंडे से मतलब ये मान के चलिए अगर आज आपका थर्टीन हो गया तो फोर्टीन, फिफ्टीन, फिफ्टीन आपका फिफ्टीन से आपकी जो क्लासेस हैं वो एकदम रेगुलर तौर पे यहाँ पर हो सकता है आपको ना दिख रही हो, तो फिफ्टीन से आपकी क्लासेस जो हैं वो आपको रेगुलर मिलने लगेंगी, ठीक है। पंद्रह आपका मई से, ठीक है, पंद्रह मई में कह दूं, पंद्रह मई से आपकी क्लासेस एकदम रेगुलर मैं स्टार्ट कर दूंगा। और मैं हर हाल में हो सकता है मुझे कहीं अगर जो जाना भी पड़े तो मैं आपको मतलब जिसमें ऐसे ही तरह वीडियो भी अपलोड कर सकता हूं कि जिसमें फेस नहीं आ रहा है, खाली मैं लिख के चीज़ों को समझाऊंगा, मतलब कॉपी पे समझा के, मतलब आपकी पढ़ाई नहीं रुकेगी। मैं डेढ़ दो महीने आपके साथ पूरा हूँ, तब तक मैं चाहूँगा आप पूरे मैथ को अपने स्ट्रॉन्ग कर लो, फिर आपका जब जुलाई में स्कूल वगैरह खुलेगा तो आप चीज़ों को रिवाइज करोगे अपने स्कूल में, ठीक है, या कोचिंग जहाँ भी आप करेंगे। तो प्लीज़ इस चीज़ को मान लीजिए और अभी के लिए बस आज और कल दो दिन मौज कर लो। और मौज करने के साथ साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में, बस एक छोटा सा अपना मेरे से रिक्वेस्ट है, आप के भाई जितने फ्रेंड हो उसमें से बस अपने चार फ्रेंड को आप शेयर कर दीजिएगा, बस। आपके जैसे एक है कोई बंदा वो अपने चार फ्रेंड को शेयर कर देगा, बस जितने लोग ये वीडियो देख रहे हो ऑटोमेटिक ये वीडियो अच्छी जगह पहुंच जाएगी और मुझे मोटिवेशन मिल जाएगा, आपका रिस्पॉन्स अच्छा मिल जाएगा। मैं एकदम मंडे से अपनी पूरी मेहनत आपके लिए अग्रसर कर दूंगा और जितना जल्दी हो सकेगा मैं पूरा सिलेबस पूरा कराने की कोशिश करूंगा, बट कंटेंट से मैं समझौता नहीं करूंगा। कंटेंट से समझौता का मतलब मैं वीडियो को ऐसा नहीं कि दो क्वेश्चन बताया कहा कि ये तीसरा सिमिलर आप कर लो, नहीं, मैं एक सीक्वेंस में सारी चीज़ों को खत्म करूंगा और पूरे यूट्यूब पर अभी सीक्वेंस में आपको नहीं मिला मिलेगा ये वीडियो। जो वीडियोस पड़ी हुई हैं वो ओल्ड सिलेबस के अकॉर्डिंग पड़ी हुई हैं, ठीक है। तो मैं चाहता हूं अपडेटेड सिलेबस के साथ सबसे पहले हम लोग काम करें और सबसे पहले मैं आपको वीडियो दूं, ठीक है। और इसका फायदा आप लोग को हंड्रेड टेन परसेंट मिलेगा और बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देते रहे तो साइंस भी करा दूंगा, उधर फिजिक्स भी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। बट पहले हम लोग मैथ को करेंगे और फिर आपके रिस्पॉन्स और मेरे पढ़ाने के तरीका अगर दोनों अच्छे अच्छा हो गया तो फिर बहुत अच्छा हम करेंगे। पढ़ाने का तरीका बस इतना कह सकता हूँ कि जो लोग जानते हैं वो जानते ही हैं और जो नहीं जानते बस इतना जान लो, सात से आठ साल से पढ़ा रहा हूँ, खाली NCERT कम से कम पैंतीस बार तो इनको बताया लगाया हूँ और कम से कम चालीस से पैंतीस चालीस बार इनको लगाया हूँ, ठीक है। तो कोई चीज़ें कहीं दिक्कत नहीं होने वाली, बस आप विश्वास करके वीडियो को देखिएगा और अच्छे से समझिएगा। तो अभी ज़्यादा कुछ कहने का कोई मतलब नहीं बनता है, क्योंकि अभी तो मुझे पढ़ाना ही है, मैं पढ़ा कर अपने आप को प्रूव करूंगा। तो 15 मई डेट को नोट कर लो, 15 मई 2023 भी नोट कर लो, ठीक है। 15 मई 2023 को आपकी पहली वीडियो किसकी, हाई स्कूल की और इंटर की, ये दोनों ग्यारह ग्यारह मतलब अल्ट्रा ग्यारह बजे दोनों को मैं प्रीमियर पे लगा दूंगा और आपकी वीडियो दोनों एक साथ क्या हो जाएंगी, लाइव हो जाएंगी, ठीक है। तो ग्यारह बजे, ग्यारह बजे मिलिएगा। अच्छा हाँ, एक चीज़ और समझिएगा, इसमें जो हाई स्कूल का है वो पहले मैं रियल नंबर मतलब एक किनारे से स्टार्ट करूंगा, ठीक है, हाई स्कूल वालों का एकदम किनारे से करूंगा और लास्ट तक लेके जाऊंगा। लेकिन सेकेंड ईयर वाले की जो बुक वन है उसमें अभी मैं रियल फंक्शन थोड़ा होल्ड करूंगा। तो आप बताना मुझे, और रियल फंक्शन पढ़ाऊंगा तुरंत इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री, मैं इस तरीके से इसको पढ़ाता हूं। आप मुझे कमेंट करके बता देना कि मैं चैप्टर थ्री स्टार्ट करूं या फोर। अगर आप थ्री कहीं पढ़े हो तब तो मैं आपको फोर स्टार्ट कर सकता हूं, और अगर थ्री नहीं पढ़े हो तो थ्री मुश्किल से मान के चलो पाँच से छः दिन में आपका खत्म हो जाएगा, तो एक जो पढ़े हो उनका रिवीजन हो जाएगा और उसके बाद फोर, थ्री फोर पहले खत्म करेंगे, फिर फर्स्ट सेकंड खत्म करेंगे और फिर इन दोनों पे आ जाएंगे, ठीक है। तो मेरी ये चीज़ आप कमेंट करके मुझे बता देना कि थ्री स्टार्ट करूं या फोर, इन दोनों में से अभी फर्स्ट और सेकंड थोड़ा होल्ड करिएगा, हम लोग का कोऑर्डिनेशन बनाना जरूरी है। तो पहले थ्री और फोर में से बता दो क्या स्टार्ट करें, फिर वन और टू में आ जाएंगे, ठीक है, और उसके बाद फिफ्थ सिक्स करेंगे। तो कमेंट करके बताना, मतलब मैट्रिक्स मतलब आप व्यू या फिर सारणिक डिटर्मिनेंट, दोनों में से क्या स्टार्ट करें, ठीक है, इसको कमेंट करके आप बता। और हाई स्कूल वाले तो टेंशन फ्री हो जाओ भाई, मैं चैप्टर वन से स्टार्ट कर रहा हूँ, एक एक क्वेश्चन आपके लिए करा रहा हूँ। आपका क्या काम है, जो मैंने बताया, इस वीडियो को जबरदस्त फैला दीजिए और बताइए, ताकि मुझे कमेंट कर में ढेर सारे आपके कमेंट मिले कि सर जल्दी क्लास स्टार्ट करिए, ताकि मुझे भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिले और मैं क्लासेस को रन करना स्टार्ट कर दूं, ठीक है। इधर मेरी छुट्टी भी है, कोचिंग वगैरह ऑफ है, तो मुझे बहुत आसानी होगी आपको साथ इन वीडियो को शेयर करने में, ठीक है। तो कमेंट करके जरूर बताना, और पंद्रह मई से स्टार्ट करने देंगे हम लोग अपनी क्लासेस को एकदम रेगुलर तौर पे, ठीक है। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा, ठीक है, और शेयर करना ना भूलिएगा भाई, क्योंकि मैं देखूंगा रिस्पॉन्स, उसी के अकॉर्डिंग चीज़ों को करूंगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.